जय हिंद, नमस्कार साथियों। आरपीएससी की तरफ से जो भर्ती करवाई गई है सेकंड ग्रेड की, वो एक विवाद का हिस्सा बन चुकी है। आपने पेपर दिया भी होगा या नहीं भी दिया होगा, लेकिन इस विवाद को देखने के बाद में हो सकता है आपका तैयारी करने का मन भी ना हो, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। वो सारी चीज़ें जो इस भर्ती परीक्षा में हुई है वो सभी पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो देख सकते हो, आपको दिख रहा है कि चारों पेपर आउट, तीन सौ उनचालीस परसेंट मिले, एफ I R में जिक्र सिर्फ तीस का, हिंदी का एस एस का पेपर भी इसमें मिला है। उसके बाद मैं आपको एक और कटिंग दिखाऊं जिसमें देख सकते हो आप जिक्र किया जा रहा है कि नकल गिरोह कोचिंग से भी जुड़े हैं जो आरपीएससी के चेयरमैन हैं, उन उन्होंने ये बात है कही है। और ऊपर देख सकते हो इस पे भी कि एक नहीं चार पेपर आउट। तो कहाँ पे ये जो पेपर करवाए जा रहे हैं, कहाँ पर आप मान सकते हो कि, कि कौन सा पेपर है वो सही हो सकता है, कौन सा पेपर है वो बहुत अच्छे स्तर पे बेचा गया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बस का भी जिक्र किया जा रहा है कि 20 दिसंबर से घूम रही थी, 20 को, फिर 22 को, फिर 23 को, तीनों दिन है वो बस चली जा रही थी, लेकिन केवल कैंसिल किसका किया है, जो चौबीस को सुबह लगा था उसको किया है। आपको देख सकते हो कि तीन सौ उनचालीस परसेंट मिले हैं। एक सोचने वाली बात है, जब तीन सौ उनचालीस परसेंट मिले हैं, सबूत भी सामने दिख रहा है, आप देख सकते हो। मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए क्या लिखा है इसमें कि 22 दिसंबर को जो हिंदी का जी पारी की परीक्षा में जो प्रश्न आया था कि भारत का प्रसिद्ध धुआंधार जलप्रपात इनमें से किस नदी पर बना हुआ है, ये प्रश्न भी इनके पास देखो मिला हुआ है। उसके बाद 21 तारीख की आप बात करो सामाजिक विज्ञान विषय में, तो पर्वत चोटियों की ऊंचाई का क्रम पूछा था, वो सेम का सेम है, वो इनके पास मिला है। उसके बाद में सामाजिक विज्ञान की हम बात करें, उसमें पूछा है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अंतर्गत निम्न में से किन प्रांतों के समूह को भारतीय संघ विधानसभा में कुल स्थानों की संख्या आवंटित की गई है, ये प्रश्न भी इनके पास मिल चुका है। उसके बाद में देखो आपको दिख रहा होगा कि आरोपियों के पास परीक्षा से पहले आ चुके थे पर 500 से अधिक मिक्स पर्सन, इसलिए साथ पढ़ रहे थे। सोचने वाली बात है कि जब आरपीएससी में जब पेपर बने हैं उन सभी पे, पेपरों में से 500 परसेंट है वो अलग से इनको दे दिए गए हैं और इनमें से अलग-अलग जो भी विषय के हिसाब से पेपर लगे उन सभी के पास पहुंच गए और वो सारे पढ़ रहे थे, जिससे हर एक परीक्षा में उनके प्रश्न आ जाए। तो देखो 21 दिसंबर को, 24 दिसंबर को यह गैंग पकड़ी गई, 21 दिसंबर से परीक्षा शुरू हुई, 24 को यह पकड़ी गई है, तीन एग्जाम हो चुके थे उससे पहले और चौथा एग्जाम पहले ये धरे गए। अब बात ये आ रही है कि जब ये 24 को सुबह पकड़े गए, उससे पहले जितने भी पेपर लगे, जब सामने सबूत आपको दिख रहे हैं कि इन्होंने करवाया अच्छे स्तर पे, तो उस परीक्षा को स्थगित करके या उन पर अच्छे तरीके से जांच करके हल क्यों नहीं निकाला जा रहा, क्योंकि जो भी परीक्षार्थी पढ़ के गया है उसका नंबर है वो कहाँ पर आएगा, क्योंकि जब इस प्रकार से प्रश्न करके आए तो कट ऑफ तो क्या रहने वाली है आप सोच सकते हो, क्योंकि जो भी पढ़ने वाले विद्यार्थी होते हैं वो ये सोचते हैं कि पेपर कैंसिल ना हो, मेरा पेपर अच्छा गया है, या उसने बहुत अच्छे स्तर पे मेहनत की और दोबारा से वो मेहनत करना भी बहुत मुश्किल होता है। तो उनके लिए भी एक प्रश्न का चिन्ह है वो लग गया है कि आपने जो पेपर दिया है आपका नंबर आएगा या नहीं आएगा या कैंसिल करवा लें, वो भी दुविधा की स्थिति बनी हुई है। तो देख सकते हो आप सब चीज़ें जब सामने हैं, लेकिन फिर भी परीक्षा में कोई भी बदलाव या और कुछ नहीं किया जा रहा। साथ में देखो एसपी को ऐसी इतला थी, आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद उदयपुर एसपी विकास ने शर्मा ने प्रेस वार्ता में बताया कि पर्टिकुलर बस है जिसमें अभ्यर्थियों को बैठकर हाईवे पर ले जाया जाता है, इसमें सेटअप पर्सन आते हैं जो इन एग्जाम के पार्ट हैं।
तो अब सोचने वाली बात है, देखो सब चीज़ें क्लियर है। उसके बाद में यहाँ पे इस कट में देखोगे तो वो ये बताए जा रहे हैं कि कोचिंग वाले भी इसमें शामिल हो रहे हैं। तो देखो जो आरपीएससी के चेयरमैन हैं वो बता भी रहे हैं कि कोचिंग वाले इस कारण से देरी करते हैं कि परीक्षा बार बार हो, दो तीन बार लगे, जिससे टाइम लगे, साथ ही साथ उनमें कोचिंग में भी फ़ायदा हो। जब इस तरह की चीज़ें हैं तो फिर इस पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही और किस प्रकार से कार्रवाई करना है वो संभव है। तो देखो सोलह अभ्यर्थी डिबार भी होंगे, जो अन्य राज्यों के में जब वो एग्जाम देंगे तो उनको भी सूची है वो भेजी जाएगी। साथ ही साथ किरोड़ी लाल जी भी इन पर अच्छे तरीके से ये मुद्दा उठाया जा रहा है उनकी तरफ से भी। तो बात ये रही कि कौन सा ऐसा कोई भी पेपर नहीं है जो लीक नहीं हुआ हो। सेकंड ग्रेड क्या सेकंड ग्रेड भर्ती तो पूरी इन्होंने कर दी है, सामने भी आ गया आपको। तो सभी भर्तियों में ये हो रहा है। आप तैयारी कर रहे हो तो आगे जितने भी एग्जाम हैं उनमें से पहले ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि एक बड़े आंदोलन की ज़रूरत है और सरकार पे दबाव बनाने का समय है। तो मुख्यमंत्री जी की तरफ से कहा जाता है कि गैंग बनी हुई है, फिर अलग अलग चीज़ें होती है, पकड़ लेंगे तो उससे होने क्या वाला है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं जो पकड़े भी नहीं जाते और जो एग्ज़ाम में सेलेक्ट भी हो जाते हैं। तो एग्ज़ाम कोई और हो उससे पहले इस पर अच्छे तरीके से मुद्दा उठाया जाए, कानून बनवाए जाएँ और इस चीज़ में बदलाव लेके आया जाए। तो आगे आने वाले रीट भर्ती परीक्षा, रीट वाले तो ऐसे ही मरे हुए हैं बेचारे, पिछली रीट भी कैंसिल हो चुकी है, इस बार फिर दोबारा देंगे, उसका भी पता नहीं है वो कब होने वाली है, कभी कोई नियम आ रहा है, कभी कोई नियम आ रहा है, फिर उधर से नकल गैंग भी इसमें शामिल है। तो आपको क्या लगता है, आपकी नज़र में भर्ती कैंसिल होनी चाहिए, सेकंड ग्रेड वाले दोबारा से पेपर करवाया जाए या इसी भर्ती को रखा जाए, या इस पर कौन से कानून है वो बनाने की आवश्यकता है? और अट्ठाईस को आंदोलन की बात भी की जा रही है, तो अट्ठाईस को बड़ा आंदोलन भी होगा। तो आप मान सकते हो कि सभी पेपर है वो लीक हुए हैं, आरपीएससी पे कार्रवाई करने की ज़रूरत है। तो आपको अगर ये चीज़ें देखकर आपके मन में जो भी आपके विचार आ रहे हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। आपको इस चैनल पे अच्छा कंटेंट है वो मिलने वाला है। धन्यवाद।